Hello friends, welcome back to my channel. अगर आपका गुड़हल का पौधा फूल नहीं दे रहा है, सालों साल से बढ़ता जा रहा है और उसमें अभी तक एक भी फूल नहीं आया है, तो आज मैं उसके लिए एक ऐसी घरेलू फर्टिलाइज़र बताऊंगी जिससे आपके गुड़हल के पौधे में हज़ारों फूल देखने को मिलेंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, गुड़हल का पौधा ही एक ऐसा पौधा होता है जो पूरे साल खिलता है, इसमें बहुत सारे फूल आते हैं, बिना किसी केमिकल के इसमें आपको हज़ारों फूल देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर आप टाइम पर खाद नहीं देते हैं, सही से केयर नहीं करते हैं, तो इसमें फूलों की संख्या धीरे धीरे कम हो जाती है। तो आज मैं गुड़हल की कुछ खास टिप्स के साथ साथ एक ऐसा फर्टिलाइज़र बताऊंगी जो आपको किचन से ही मिल जाएगा, जिसे डालने के बाद नर्सरी से भी ज़्यादा आपके पौधे में फूल आएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिएगा। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ गुड़हल के पौधे के लिए पांच ऐसी सीक्रेट टिप्स जिससे आपके सर्दी हो चाहे गर्मी हो, आपके गुड़हल के पौधे में बराबर फूल देखने मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, गुड़हल के पौधे में फूल ना आने के अलावा कुछ ऐसी समस्याएं भी होती हैं जो हमेशा गुड़हल के पौधे पर आपको देखने को मिलती हैं। ये जो समस्याएं हैं ये सर्दियों में आपको बढ़ती नज़र आएंगी और गर्मियों में ये आपको कम होती नज़र आएंगी, लेकिन हमेशा ही आपके पौधे पर बनी रहती हैं। जैसे कि फूलों की साइज़ का छोटा होना, पत्तियों का पीला हो जाना, कलियों का गिरना, इसके अलावा पत्तियों का कलर भी चेंज हो जाता है। ये सारी ही समस्याएं आपको सर्दी और गर्मी सभी मौसम में देखने को मिलेंगी। ज़्यादातर सर्दी में ये समस्या आपको बढ़ी हुई मिलेगी। इस समय ये समस्या का सामना आपको अपने पौधे पर करना पड़ रहा होगा। तो इसे ठीक कैसे करना है और ज़्यादा से ज़्यादा गुड़हल के फूल आपको अपने पौधे पर कैसे लेना है, ये सारी ही जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहला पॉइंट, पत्तों का बहुत ज़्यादा पीला होना। ये समस्या आपको इस समय बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही होगी। फ्रेंड्स, जैसे ही मौसम बदलता है वैसे ही गुड़हल के पौधे की पत्तियां अचानक से बहुत सारी पीली हो जाती हैं और गिरना शुरू हो जाती हैं। पत्तियां पीली होने के भी दो कंडीशन होते हैं, एक तो पूरी तरह से पीली पत्ती होगी और दूसरी वो होगी जो हरी तो होगी लेकिन उसकी नसें थोड़ी सी पीली हो गई होंगी। तो ऐसे में क्या होता है, इनका रीज़न, मौसम जब चेंज होता है तो इनकी सारी की सारी पत्तियां पीली हो जाती हैं। अभी सर्दियों में टेम्परेचर अचानक से कम हो जाता है और धूप की मात्रा है वो भी इनको मिलनी कम हो जाती है। अचानक से क्या होता है, जितनी धूप इन्हें मिलनी चाहिए उतनी धूप इन्हें नहीं मिल पाती है, तो पौधा स्ट्रेस में जाना शुरू कर देता है और सारी की सारी पत्तियां पीली कर देता है। तो ये नेचुरल होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में घबराएं नहीं, हाथों से सारी पत्तियां हटा लें, इन्हें सुखाकर इनका बहुत अच्छी खाद बना सकते हैं। इनको सुखाकर इनका पाउडर बनाकर इनके ही पौधे में डालिए, आपको फ्री का खाद मिल जाएगा। नर्सरी में ये खाद बहुत महंगी मिलती है। तो मैं क्या करती हूँ, इनकी सारी पत्तियों को हटाकर इनको सुखाकर इनकी खाद बनाकर इसी पौधे में देती हूँ। इसके बाद आपको इस पौधे को उठाकर ऐसी जगह रखना है जहाँ पर सबसे ज़्यादा इसे धूप मिल सके।
तो इससे क्या होगा, आपके पौधे की पत्तियाँ पीली होना बंद हो जाएंगी। और फ्रेंड्स, पानी की मात्रा ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा अपने पौधे को पानी ना दें, हो सके तो दो से तीन दिन में ही वाटरिंग करें। तो फ्रेंड्स, ये अगर कंडीशन आपको अपने पौधे में दिखाई देती है तो इसे आप खुद से ठीक कर सकते हैं और बहुत अच्छा यूज़ भी कर सकते हैं, जो मैंने अभी बताया कि पत्तियों को सुखाकर इसका फर्टिलाइज़र बना लें। तो फ्रेंड्स, ये तो थी पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन वो होती है जिससे आप अगर अपने पौधे में पानी ज़्यादा देते हैं तो कुछ इस तरह से पत्तियां हो जाती हैं, यानी पत्तियां पूरी तरह से पीली नहीं होंगी, इनकी नसें ही आपको पीली पीली दिखाई देंगी। तो फ्रेंड्स, इसका भी तीन कारण होते हैं। पहला कारण ये होता है कि आप अपने पौधे में बहुत ज़्यादा पानी देते हैं, इसके कारण गमले की मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली रहती है और पौधे आयरन और मैग्नीशियम जड़ों के द्वारा अवशोषित नहीं कर पाते हैं, जो कि ऊपर पत्तों तक नहीं पहुंचता है और ये बहुत बड़ी वजह होती है पत्तों के पीले होने का। दूसरा कारण ये होता है कि अगर आप जो खाद दे रहे हैं उसी के अंदर मैग्नीशियम और आयरन की कमी बनी हुई है। तीसरा कारण फ्रेंड्स ये होता है, आप सारी चीज़ें दे रहे हैं, खाद दे रहे हैं, सही समय पर पानी दे रहे हैं, तो तीसरा कारण ये हो जाता है कि मिट्टी का क्षारीय हो जाना। कभी-कभी मिट्टी बहुत ज़्यादा क्षारीय हो जाती है, इसके कारण भी पत्तियां पीली हो जाती हैं। जब मिट्टी क्षारीय हो जाती है तो जड़ें अपना वर्क सही से नहीं कर पाती हैं, जिसके कारण उसमें मैग्नीशियम की कमी, नाइट्रोजन की कमी प्रॉपर बनी रहती है और पत्तियां फिर पीली होने लगती हैं, जिसके कारण कभी-कभी फूल भी आना बंद हो जाते हैं। इस कमी को दूर करने के लिए जो मैं खाद बताने जा रही हूँ, इसे आप इस्तेमाल करिए, आपके पौधे में ये कमी बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको किचन से ही प्याज के छिलके लेने हैं, एक गिलास पानी लेना है, इसको ठीक से बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद जब ये पानी ठंडा हो जाए तब इसे आप छानकर अपने एक गमले में डाल सकते हैं। इसको डालने के बाद पौधे को धूप में ही रखें, छांव में ना रखें। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम पाया जाता है और इसके अलावा आप इसमें एक पाउच कॉफ़ी पाउडर का मिला देंगे तो आपके पौधे में नाइट्रोजन की जो कमी होगी वो भी दूर हो जाएगी। फ्रेंड्स, यह खाद अगर आप अपने पौधे को हफ्ते में एक बार देंगे तो आपके गमले की मिट्टी अम्लीय हो जाएगी, यानी एसिडिक हो जाएगी और पौधे में आपको भरपूर मात्रा में फूल दिखेंगे, पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी दिखेगी, कलियां आपको भर भर के मिलेंगी, चाहे कोई सा भी सीज़न हो, चाहे सर्दी हो या गर्मी, आपको फूल जमकर देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप मेरे प्लांट पर देख रहे हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा जो पत्तियों का कलर चेंज हो जाता है वो भी चेंज होना बंद हो जाएगा, पत्तियां हरी भरी और चमकदार दिखेंगी सिर्फ इसी खाद के इस्तेमाल से। इसके अलावा फ्रेंड्स, तीसरी समस्या आती है फूलों के साइज़ का छोटा होना। सर्दियों में अक्सर आप देखते होंगे कि गुड़हल के पौधे के फूलों का साइज़ छोटा हो जाता है। अगर फ्रेंड्स ये समस्या आपके पौधे पर आ रही है तो आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है और इस समस्या को कैसे दूर करना है। फ्रेंड्स, ये समस्या मौसम चेंज होने की वजह से, धूप कम होने की वजह से अचानक से टेम्परेचर का कम हो जाना, ये सारी समस्याओं के कारण फूलों का साइज छोटा हो जाता है। फ्रेंड्स, ये समस्या आपको ज़्यादातर देसी गुड़हल के पौधे में देखने को मिलेगी। हाइब्रिड गुड़हल में फ्रेंड्स आपको ये समस्या देखने को कम से कम मिलेगी क्योंकि ये सर्दियों में ही बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। तो आपको इस समस्या को दूर करने के लिए करना क्या होगा, उस पौधे को सबसे ज़्यादा धूप वाली जगह पर रखें। फ्रेंड्स, फूलों के साइज़ का छोटा होना धूप की कमी के कारण ही होता है। जब आप धूप में रख देंगे उठाकर पौधे को तो ये समस्या भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स चौथी समस्या आती है कि कलियों का अचानक से पीला होकर गिर जाना, पूरी तरह से कलियों का ना खिलना। अगर फ्रेंड्स ये समस्या आपके पौधे पर आ रही है तो ये होता है स्ट्रेस की वजह से। इसके पीछे भी फ्रेंड्स बहुत सारे कारण होते हैं। मौसम का बदलाव, अचानक से टेम्परेचर का कम हो जाना, ज़्यादा हो जाना, मिट्टी का सूख जाना या मिट्टी में ज़रूरत से ज़्यादा पानी दे देना, इन सभी कारण से बड्स ड्रॉपिंग की समस्या आ जाती है, कलियां पीली होकर गिर जाती हैं। लेकिन इसमें भी सबसे बड़ा कारण होता है कीड़ों का लगना, चाहे वो मिट्टी के ऊपर हो या फिर कलियों पर लग रहे हों या फिर स्टेम पर लग रहे हों, इनमें से कोई भी वजह हो सकती है कलियों को गिराने के पीछे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैं इस्तेमाल करती हूँ राख का। जो लकड़ी से राख बच जाती है उसको मैं इन पर डाल देती हूँ। ये देखिए, डालते ही पूरे कीड़े, जो चींटियाँ होती हैं वो भी भाग जाती हैं। इसके अलावा मिलीबग हो या फिर एफेट्स हो, यानी जो ब्लैक कलर के कीड़े होते हैं वो सारे ही दूर हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, जो पौधा कमज़ोर होगा उसी में एफेट्स और कीड़े का अटैक बहुत ज़्यादा होगा, इसलिए समय से अपने पौधे को खाद ज़रूर दें और पेस्टिसाइड का भी उपयोग करें। राख को आप मिट्टी में भी मिला सकते हैं, ये फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड दोनों का काम करता है। अब बात करते हैं कि गुड़हल का पौधा फूल क्यों नहीं दे रहा। ऐसा फ्रेंड्स इसलिए होता है क्योंकि आपके पौधे में पोटेशियम की कमी हो जाती है। तो आप अगर पोटेशियम की मात्रा यानी पोटेशियम वाली खाद की मात्रा बढ़ा देंगे तो आपका गुड़हल का पौधा भी फिर से फूल देने लगेगा। और फ्रेंड्स खासतौर से आपको सर्दियों में अपने गुड़हल के पौधे को पोटेशियम ज़रूर देना चाहिए क्योंकि सर्दियों में पौधा स्ट्रेस में भी जाता है। इसके अलावा पौधे को गर्माहट भी चाहिए होती है, तो पोटेशियम एक गर्म खाद होती है जिससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है, बड्स अच्छे से आती हैं और फ्लावर का साइज भी बड़ा होता है। तो फ्रेंड्स इस कमी को दूर करने के लिए आप घर में रखे केले के छिलकों को अच्छे से धूप में सुखा लें। इसके बाद फ्रेंड्स इसे मिक्सी में पीस लीजिए, इसका पाउडर बना लीजिए। बहुत अच्छा पोटेशियम का वर्क करता है। अगर आपके पास डीएपी वगैरह नहीं मिलती है तो इसका इस्तेमाल करिए। अगर आपका गमला बड़े साइज़ का है तो दो चम्मच और छोटे साइज़ का है तो एक चम्मच। इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने पौधे की ठीक से गुड़ाई कर लें। ध्यान रखें कि जो गुड़हल का पौधा है होता है उसकी गुड़ाई बहुत अंदर तक ना करें क्योंकि इनकी रूट्स बिखरी हुई होती हैं। ऊपर ही ऊपर गुड़ाई करके आप अपने गमले के साइज़ के हिसाब से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको यूज़ करने से आपके पौधे में पोटेशियम की कमी दूर हो जाएगी, जिससे फूल भरपूर मात्रा में आएंगे, फूलों का साइज़ बड़ा होगा और आपका गार्डन फूलों से भर जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ खादें जो हमारे ही किचन से निकलती हैं, जिनका इस्तेमाल करके हम पौधे की ग्रोथ अच्छी कर सकते हैं, भरपूर मात्रा में फूल ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। Thank you.